Welcome back to my YouTube channel दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे drugs used in critical care unit के। भाई जो critical care unit होता है, यानी कि जो इंटेंसिव केयर यूनिट होता है, इसमें कौन-कौन से ड्रग्स यूज़ किए जाते हैं, इस वीडियो में सारी चीज़ें हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इन्फॉर्मेटिव है और बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम ये देखते हैं कि भाई इंटेंसिव केयर यूनिट के अंदर कौन-कौन से ड्रग्स यूज़ किए जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो critical care unit होता है, इसको हम लोग इंटेंसिव केयर यूनिट के नाम से भी जानते हैं। ओके, जैसा कि हम पिछले वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं कि जो critical care unit होता है इसको इंटेंसिव केयर यूनिट भी बोलते हैं। और जो critical care unit होता है इसमें डिफरेंट टाइप के पेशेंट्स होते हैं, इसलिए यहाँ पर जो ड्रग्स यूज़ किए जाते हैं उसके कंडीशन के अकॉर्डिंग ड्रग्स यूज़ किए जाते हैं। ठीक है, पेशेंट के कंडीशन के अकॉर्डिंग पेशेंट को ड्रग एडमिनिस्टर किया जाता है। इसके साथ साथ यहाँ पर हम फिर से एक बार डिस्कस कर लेते हैं कि जो critical care unit होता है ये एक मेडिकल की स्पेशलिटी होती है। ठीक है, जो critical care unit होता है ये एक मेडिकल की स्पेशलिटी होती है जिसमें जो लाइफ थ्रेटनिंग वाले पेशेंट्स होते हैं या फिर जो सीवियर इंजरीज वाले पेशेंट्स होते हैं, ऐसे पेशेंट्स को केयर प्रोवाइड की जाती है। ओके, तो यहाँ पर अब हम देखते हैं कि भाई critical care unit के अंदर कौन-कौन से ड्रग्स यूज़ किए जाते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं वैसो एक्टिव एजेंट की। ठीक है, तो वैसो एक्टिव का मतलब यहाँ पर ब्लड वेसल से रिलेटेड है। तो यहाँ पर वैसो एक्टिव एजेंट जो फर्स्ट है वो है आपका नॉर एपिनेफ्रीन। दोस्तों जो नॉर एपिनेफ्रीन होता है ये क्या करता है, increase blood pressure by constricting blood vessels. तो जो नॉर एपिनेफ्रीन होता है ये क्या करता है, ब्लड वेसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट कर देता है, जिससे क्या होता है जो ब्लड प्रेशर है इंक्रीज हो जाता है। ओके, हम सिंपल लैंग्वेज में कह सकते हैं कि जो ब्लड वेसल्स होती हैं उनको सिकोड़ देता है, जिससे क्या होता है जो पेशेंट का ब्लड प्रेशर है वो इंक्रीज हो जाता है। ओके, तो जो नॉर एपिनेफ्रीन है ये ब्लड प्रेशर को इंक्रीज करता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो वैसो एक्टिव एजेंट है वो है आपका डोपामाइन। दोस्तों जो डोपामाइन होता है ये क्या करता है, increase blood pressure and heart rate. तो यहाँ पर जो डोपामाइन होता है ये क्या करता है, जो पेशेंट की हार्ट रेट होता है उसको इंक्रीज कर देता है। ठीक है, जब यहाँ पर पेशेंट की हार्ट रेट इंक्रीज हो जाती है तब उसकी वजह से पेशेंट का ब्लड प्रेशर भी इंक्रीज होता है, क्योंकि जब पेशेंट की हार्ट रेट इंक्रीज होगी तो पेशेंट का जो कार्डियक आउटपुट है वो भी इंक्रीज होगा, और जब कार्डियक आउटपुट इंक्रीज होगा तो पेशेंट का ब्लड प्रेशर इंक्रीज होगा। ओके, सिंपल सा बिल्कुल।
नेक्स्ट यहाँ पर जो ड्रग है वो है एपिनेफ्रीन। दोस्तों जो एपिनेफ्रीन है ये क्या करता है, used to increase heart rate and blood pressure. तो सेम वर्क ये भी करता है, जो एपिनेफ्रीन होता है ये भी हार्ट रेट को इंक्रीज करता है। जब हार्ट रेट इंक्रीज होगा तो पेशेंट का ब्लड प्रेशर इंक्रीज होगा। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं सेडेटिव और एनाल्जेसिक्स की। तो यहाँ पर जो सेडेटिव होते हैं और जो एनाल्जेसिक्स होते हैं ये दोनों अलग अलग ड्रग्स हैं। जो सेडेटिव ड्रग्स होते हैं ये पेशेंट में सेडेशन कॉज करते हैं और जो एनाल्जेसिक्स होते हैं ये पेशेंट में पेन को कंट्रोल करते हैं, ठीक है। सेडेटिव का मतलब यहाँ पर जब पेशेंट को सेडेटिव ड्रग एडमिनिस्टर किए जाते हैं तो पेशेंट कह सकते हैं स्लीप मोड में चला जाता है, ओके। तो यहाँ पर जो फर्स्ट ड्रग है आपका वो है मिडाजोलम। दोस्तों जो मिडाजोलम है ये एक सेडेटिव है और एंग्जियोलाइटिक एजेंट है। सेडेटिव का मतलब सेडेशन कॉज करता है और एंग्जियोलाइटिक का मतलब एंग्जाइटी को कम करता है। नेक्स्ट जो आपका ड्रग है वो है प्रोपोफॉल। जो प्रोपोफॉल है ये क्या करता है, used for sedation during mechanical ventilation. तो जब पेशेंट मैकेनिकल वेंटिलेटर पर होता है तब उस कंडीशन में पेशेंट को प्रोपोफॉल ड्रग दिया जाता है, ओके। नेक्स्ट जो ड्रग है वो है आपका फेंटानिल। तो यहाँ पर जो फेंटानिल है ये क्या है, जो फेंटानिल है ये आपका एक ओपॉइड एनाल्जेसिक है। ये किस लिए दिया जाता है, पेन को कंट्रोल करने के लिए। तो जो फेंटानिल है ये पेन को कंट्रोल करता है। नेक्स्ट आपका जो ड्रग है ये है मॉर्फिन, जो कि बहुत ही मोस्ट कॉमन ड्रग है। जो मॉर्फिन है ये एक ओपॉइड एनाल्जेसिक्स होता है, ठीक है। जो मॉर्फिन होता है ये क्या होता है, एक एक आपका ओपॉइड एनाल्जेसिक होता है, ठीक है। तो जो मॉर्फिन है ये ऐसे पेशेंट्स को दिया जाता है जिनमें सीवियर पेन होता है, जैसे कि कोई आपका हार्ट अटैक का पेशेंट हो सकता है, ठीक है, या फिर एंजाइना पेक्टोरिस के जो पेशेंट्स होते हैं उनमें सीवियर चेस्ट पेन होता है। तो सीवियर चेस्ट पेन को कम करने के लिए यहाँ पर मॉर्फिन जैसे ड्रग्स दिए जाते हैं। नेक्स्ट जो ड्रग है वो है आपके एंटीबायोटिक्स। दोस्तों जो एंटीबायोटिक्स होते हैं ये भी आपके बहुत ही मोस्ट कॉमन ड्रग हैं। जो एंटीबायोटिक्स होते हैं वो भी आपके critical care unit में यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स। दोस्तों जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स होते हैं ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए और बैक्टीरियल इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए एडमिनिस्टर किए जाते हैं, ओके। स्पेशली जो सेप्टिक पेशेंट्स होते हैं, जो इन्फेक्शन के पेशेंट होते हैं, ठीक है, ऐसे पेशेंट्स को यहाँ पर एंटीबायोटिक एडमिनिस्टर की जाती है। नेक्स्ट जो ड्रग है वो है आपके एंटीकोगुलेंट ड्रग्स और एंटी प्लेटलेट एजेंट्स। तो समझते हैं कि भाई एंटीकोगुलेंट और एंटी प्लेटलेट एजेंट्स क्या है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट है वो है आपका हिपैरिन। दोस्तों जो हिपैरिन है ये आपका एक एंटीकोगुलेंट ड्रग है, ठीक है।
Used to prevent और ट्रीट ब्लड क्लॉट। तो जो हिपेरिन होता है ये ब्लड क्लॉट को प्रिवेंट करने के लिए यूज़ किया जाता है। ओके, जैसे कि जो डीप वेन थ्रोम्बोसिस के पेशेंट्स होते हैं उनमें हिपेरिन एडमिनिस्टर किया जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर जो ड्रग है वो है आपका एस्पिरिन। दोस्तों जो एस्पिरिन होता है ये एक एंटी प्लेटलेट एजेंट होता है। जो एस्पिरिन होता है ये एक एंटी प्लेटलेट एजेंट है, ये ब्लड कोगुलेशन को प्रिवेंट करता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर जो ड्रग है वो है आपका आइनोट्रॉपिक एजेंट। दोस्तों जो आइनोट्रॉपिक एजेंट्स होते हैं ये हार्ट को सपोर्ट करते हैं, ये सर्कुलेटरी सिस्टम को सपोर्ट करते हैं। तो इसमें जो फर्स्ट ड्रग है वो है आपका डोब्यूटामाइन। दोस्तों जो डोब्यूटामाइन होता है ये कार्डियक आउटपुट को इंक्रीज कर देता है। ठीक है, कार्डियक आउटपुट कैसे इंक्रीज होगा? जब पेशेंट का हार्ट रेट इंक्रीज होगा। तो जो डोब्यूटामाइन है ये पेशेंट के हार्ट रेट को इंक्रीज करता है और हार्ट रेट इंक्रीज होगा तो पेशेंट का जो कार्डियक आउटपुट है या फिर हार्ट की जो ब्लड सप्लाई है वो भी इंक्रीज होगी। नेक्स्ट यहाँ पर जो ड्रग है वो है आपका मिलीरोन। जो मिलीरोन होता है ये क्या ड्रग है? फॉस्फोडाइएस्टरेज इनहिबिटर। तो जो मिलीरोन होता है ये फॉस्फो फॉस्फोडाइएस्टरेज इनहिबिटर है। ये किस लिए यूज़ किया जाता है? इंक्रीज कार्डियक आउटपुट। ये भी जो है कार्डियक आउटपुट को इंक्रीज करने के लिए ड्रग यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट जो ड्रग है वो है आपका कॉर्टिकोस्टेरॉइड। दोस्तों यहाँ पर जो कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स होते हैं ये एक लाइफ सेविंग ड्रग्स होते हैं। ठीक है, जैसे कि आपका हाइड्रोकॉर्टिसोन है या फिर मिथाइल प्रेडनिसोलोन है या फिर आपने सुना होगा डेक्सामेथासोन, बीटामेथासोन, ये जो ड्रग्स होते हैं कॉर्टिकोस्टेरॉइड ड्रग्स होते हैं जो कि एंटी इन्फ्लामेटरी का काम करते हैं। ठीक है, इन्फ्लामेशन को कम करने के लिए कॉर्टिकोस्टेरॉइड ड्रग्स दिए जाते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर आपको कॉर्टिकोस्टेरॉइड के अंदर इम्यूनोसप्रेसेंट का भी एक्शन देखने को मिलता है। ठीक है, तो इम्यूनिटी को भी सप्रेस करते हैं और इन्फ्लामेशन को भी कम करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो ड्रग है वो है आपके ब्रोंकियोडायलेटर्स। दोस्तों यहाँ पर जो ब्रोंकियोडायलेटर ड्रग्स होते हैं ये पेशेंट के जो एयरवे होता है उसको डायलेट कर देते हैं या फिर जो ब्रोंकियोल्स होते हैं उसको डायलेट कर देते हैं, जिससे क्या होता है जो एयर का फ्लो है वो इम्प्रूव हो जाता है। जैसे कि आपका अल्ब्यूटेरॉल है, ठीक है, या फिर साल्ब्यूटामाल आपने सुना होगा, बहुत ही कॉमन ड्रग है, या फिर इमिप्राट्रोपियम ब्रोमाइड होता है। ठीक है, तो ये जो ड्रग्स हैं ब्रोंकियोडायलेटर होते हैं जो ब्रोंकियोल्स को डायलेट कर देते हैं, जिससे क्या होता है जो एयर का फ्लो है वो इम्प्रूव हो जाता है। ओके, अब यहाँ पर जो ड्रग है वो है आपके एंटी फंगल एजेंट या फिर एंटी वायरल ड्रग। दोस्तों एंटी फंगल और एंटी वायरल दोनों अलग अलग ड्रग हैं। तो यहाँ पर जो आपका फ्लूकोनाजोल होता है ये एक एंटी फंगल एजेंट है। जो एंटी फंगल एजेंट होते हैं ये फंगल को इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए दिए जाते हैं, ठीक है। अगर किसी पेशेंट का फंगल का इन्फेक्शन है, फंगस का इन्फेक्शन है, तो फंगस के इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यहाँ पर एंटी फंगल एजेंट दिए जाते हैं। नेक्स्ट आपका जो ड्रग है वो है असाइक्लोवियर, ठीक है। जो असाइक्लोवियर है ये एक एंटीवायरल एजेंट है। एंटीवायरल एजेंट क्या करते हैं, जो वायरस का इन्फेक्शन है उसको ट्रीट करते हैं। वायरस के इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए यहाँ पर एंटीवायरल एजेंट एडमिनिस्टर किए जाते हैं, ओके। अब यहाँ पर लास्ट में हम कुछ अदर ड्रग्स दे, देख लेते हैं। तो फर्स्ट इसमें जो है वो है आपका इलेक्ट्रोलाइट रिप्लेसमेंट। दोस्तों होता क्या है, जो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं ये हमारे बॉडी में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो यहाँ पर जो आपके इलेक्ट्रोलाइट्स हैं वो जैसे कि पोटेशियम, मैग्नीशियम और कैल्शियम, ये पेशेंट के नीड के अकॉर्डिंग, पेशेंट के कंडीशन के अकॉर्डिंग एडमिनिस्टर किए जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर है आपका इंसुलिन, ठीक है। तो इंसुलिन जो होता है ये ब्लड में ग्लूकोज के लेवल को मैनेज करने के लिए दिए जाते हैं, ठीक है। जो इंसुलिन होता है ये ब्लड के अंदर ग्लूकोज को कंट्रोल करते हैं। जैसे कि जो हाइपर ग्लाइसीमिया के पेशेंट होते हैं या फिर जो डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं उनमें इंसुलिन एडमिनिस्टर किया जाता है। जो इंसुलिन होता है ये एक्चुअली जो ग्लूकोज होता है उसका ब्रेकडाउन करते हैं, ओके। नेक्स्ट यहाँ पर जो ड्रग है वो है आपके डाययूरेटिक्स। दोस्तों यहाँ पर जो डाययूरेटिक्स होते हैं ये बॉडी में फ्लूइड को मैनेज करने के लिए दिए जाते हैं। बॉडी में फ्लूइड को मैनेज करने के लिए डाययूरेटिक्स दिए जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो डाययूरेटिक्स है जैसे कि फ्यूरोसेमाइड या फिर टोरेसेमाइड, कई सारे डाययूरेटिक्स होते हैं जो फ्लूइड को मैनेज करते हैं, ओके। जैसे कि मान लीजिए कोई ऐसा पेशेंट है जिसको हाइपरटेंशन है, ठीक है, या फिर हाइपरवोलेमिया के जो पेशेंट होते हैं उनमें डाययूरेटिक्स एडमिनिस्टर किए जाते हैं। नेक्स्ट आपका जो ड्रग है वो है गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल मेडिकेशन। दोस्तों जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल मेडिकेशंस होती हैं वो क्या करती हैं, वो जीआई ट्रैक पर एक्ट करती हैं। जैसे कि आपका पेंटाप्राजोल है या फिर रेनिटिडिन है। ये जो पेंटाप्राजोल और रेनिटिडिन है ये अल्सर को ट्रीट करने के लिए दिए जाते हैं। अगर किसी पेशेंट को अल्सर है, ठीक है, या जैसे कि पेप्टिक अल्सर है या फिर इंटेस्टाइन में अल्सर है, तो अल्सर को ट्रीट करने के लिए यहाँ पर पेंटाप्रोजोल और रेनिटिडिन ड्रग्स दिए जाते हैं। लास्ट आपका जो ड्रग है वो है एंटीपायरेटिक्स एजेंट। जो एंटीपायरेटिक्स एजेंट होते हैं ये फीवर को कम करने के लिए दिए जाते हैं, या फिर कह सकते हैं हाइपरथर्मिया को ट्रीट करने के लिए यहाँ पर एंटीपायरेटिक मेडिकेशंस दी जाती है। ओके, जैसे कि आपका एसिटाएमिनोफेन, जो एसिटाएमिनोफेन होता है ये एक एंटीपायरेटिक एजेंट है जो फीवर को रिड्यूस करता है। ओके, तो ये थे दोस्तों ड्रग्स जो कि एक आईसीयू यानी कि critical care unit में यूज़ किए जाते हैं। I hope आप लोग सारी चीज़ें समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अगर आपको नोट्स pdf फॉर्म में चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Okay, so thank you so much for the watching.